कि एक बार बहुत वह स्वागत है आपका मारी यूट्यूब अकाउंट में जिसका नाम है बहुजन यूट्यूबर और साथियो तो आज मैं आया हूं करेरा बुद्धियार पर और आपको मैं बता दू इससे पहले भी मैंने करेरा बुद्धियार पर एक वीडियो बनाया था चूकि तब बुद्धियार बनके तयार नहीं हुआ था और अब बुद्धियार लगवा बनके तयार हो चुका है 14 अपरेल को इसका अब उधगहटन हुआ था जो मान नहीं आके विदायक जी जश्मन जाटब जी उनकी द्वारा इसका उधगहटन करवाया था और चुकि हम लोग मैं अंजुल वहिया और सन्नी वहिया महू गए हुगे थे महू जाने के कारण मैं यहाँ पर नहीं आ पाया था और इसकी वीडियो नहीं बना पाया था और उस दिन से लेकर मुझे अभी तक लगए टाइम नहीं बना पाया था मैं कोर्सिस कर रहा था कि मैं जा पाऊं अपने कुछ कारणों से मैं यहाँ नहीं आ पाया था तो मैं आ गया हूं तो सोचा इस पर वीडियो बनाई जाए तो सबसे पहले आपको मैं बुद्वियार दिखा दे रहा हूं उसके बाद हम बात करती है तो चली मैं आपको बुद्वियार बताता हूं कि बुद्वियार कैसा है अभी आपने देखा कि बाबा साव मेटकर और भगवान बुद्द की एक तस्वीर रखी हूई है और साइट वे एक बड़ी सी तस्वीर बाबा साव मेटकर की रखी गई और यहाँ पर जो तथागत बुद्द की जो मूर्थी है वो अभी आप देख सकते हैं पीले कप्रे से ढकी हुई है चूकि मैंने बंते जी से अभी बात की तो बंते जी बता रहे हैं कि अभी जो मूर्थी है उसका उद्घाटन नहीं हुआ है तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो बुद्ध भ्यार जो है अभी निर्मान देने मतलब काम चल रहा है इस पर तो तथाग करहरा में करहरा की लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुसकवरी भी है कि तथागत बुद्ध विहार जो करहरा में बन चुका है बस समय इतना है कि जल से जल इसका उद्घाटन हो और हम सब लोग आकर तथागत बुद्ध की जो मूर्थी है उसकी दर्शन कर मैं आपको बता दूं बाहर जो हवा बहुत तेज चल रही जिस वाचे से आप साइद आवाज कम आ रही होगी और चुकि मेरे साथ बंतेजी भी है मैं बंतेजी से अभी बात की तो बंतेजी बता रहे थे कि जो मूर्थी यहां पर रखी हुई है मूर्थी का उद्घाटन जो है अठा करेरा जिस जगह पर बुद्ध विहार बनाए ना मुझे काफी सांदार और खुबसूरत है आप पीछ मेरे देख पार है वीचे करेरा का किला है किले के पास में पुर्थी अंदर रखी हुई है उसका बुद्ध पूर्मा की दिन होने वाला है तो आप अधिकरणासी है तो अभी से आपको बता दे रहा हूं कि 18 अपड़ेगी तो उस दिन इस मूर्थी का उत्गाटन होगा तो आप ज्यादर से ज्यादर संक्यामा पहुचें आपर यह सबसे सुन्दर बुद्ध आ रहा है तो काफी सुन्दर होने वाला और आपको में आपको आपको शाप नहीं आ रहा है क्याय थोड़ा ऊचाई पर बना हुआ जिस वज़े से यहां पर हवा बहुत चलती है पिछली वीडियो भी जब मैंने आपको बनाई थी यहां की तो अब मैं आपको बता दूँँ उस वक्त भूत हवाद चल रही थी जिस वजह से थोड़े अब आज जो साप नहीं आ पाई थी और अगर आप वीडियो देखना चाहते तो आप मेरे डिस्क्रेप्शन में जाकर वीडियो देख सकते हैं मैं उस वीडियो को आपको डाल झाल को आपको